Hello, good morning. अगर वेट लॉस नहीं हो रहा तो उसके पाँच बड़े कारण हैं। सबसे पहला कारण है कि आपके पास कोई रीज़न नहीं है कि वेट लॉस करना क्यों है। ये सबसे बड़ा कारण है। अगर मोटिवेशन नहीं होगा तो वेट लॉस नहीं होगा। जैसे आ, कोई लड़की है या कोई लड़का है जिसकी शादी होने वाली है तो उसके पास एक बहुत स्ट्रॉन्ग रीज़न है अपने आप को ठीक करने का, अपनी सेहत को ठीक करने का, अपने वज़न को कम करने का। लेकिन शादी होने के बाद में वो मोटिवेशन ख़त्म हो जाता है। शादी हो गई, लड़का नहीं भाग सकता, लड़की नहीं भाग सकती, अब क्या चिंता है। तो मोटिवेशन अगर आपका सही होगा, स्ट्रांग होगा, रीज़न होगा आपके पास वाई टू लूज वेट, तभी आप वेट लॉस कर पाएंगे। तो ये नंबर वन रीज़न है that you are not losing weight. दूसरा रीज़न है कैसे वेट लॉस होगा। सबसे पहले if your why is strong, how will become easy. अगर आपको पता है वेट लॉस क्यों करना है तो कैसे आसान हो जाएगा। लेकिन हम में से ज़्यादातर लोग कैलोरीज इन और कैलोरीज आउट को नहीं समझते। हम क्या खाते हैं उससे कितनी कैलोरीज मिलती हैं, हम क्या एक्टिविटी करते हैं उसमें कैलोरीज कितनी खर्च होती हैं। अगर इसका प्रॉपर हम ध्यान नहीं रखेंगे तो वेट लॉस नहीं होगा। हम सोचते हैं शायद ये खाने से वेट लॉस हो जाएगा या ये खाने से वेट लॉस नहीं होगा, तो हम कोई जादुई तरीका ढूंढते रहते हैं कि जिससे वेट लॉस हो जाए और हमें मेहनत ना करनी पड़े। तीसरा रीज़न है हम क्या खाएं क्या ना खाएं, इसको लेके हम बहुत ज़्यादा कंफ्यूज रहते हैं और ये कंफ्यूजन मेन रीज़न है कि हमारा वेट लॉस नहीं हो पाता। हम क्या खाएं क्या ना खाएं के बजाय हमें ध्यान देना चाहिए हमने कितना इंटेक किया कैलोरीज का और उसका जो यूटिलाइजेशन है वो कितना हुआ। अगर इंटेक ज़्यादा है, यूटिलाइजेशन कम है तो वेट लॉस कैसे होगा। बहुत सिंपल फंडा है, लेकिन हम इसको हमेशा नज़रअंदाज करना चाहते हैं, तो इस वजह से हमारा वेट लॉस जो है वो नहीं हो पाता। चौथा रीज़न है कि हम कोई ऐसा नुस्खा ढूंढ रहे हैं, कोई तरीका ढूंढ रहे हैं जहां मेहनत ना करनी पड़े। रात को ये गोली खाएं, सुबह उठें और पता लगे वेट लॉस हो गया, तो ऐसा नहीं होने वाला है। हमें मेहनत करनी पड़ेगी, एक्सरसाइज करनी पड़ेगी। एक्सरसाइज और डाइट का रिलेशन अगर आप देखें वेट लॉस के लिए तो 80% is your diet, 20% is exercise, but this 20% is extremely important. अगर आप सोचते हैं कि ये 20% इंपॉर्टेंट नहीं है, आप इसको स्किप कर सकते हैं, खाली खाने को कंट्रोल करके वेट लॉस हो जाएगा, तो वो नहीं होने वाला। मेहनत तो करनी ही पड़ेगी आपको। और पांचवा रीज़न है हमारा मन।
मन के हारे हार है, मन के जीते जीत। दो दिन, तीन दिन, चार दिन हमें लगता है वेट लॉस नहीं हो रहा तो हम अपने रूटीन को छोड़ देते हैं। हमें यहाँ समझना पड़ेगा कि वेट लॉस कोई जादुई आ, नहीं है, इसमें कोई जादू नहीं होने वाला कि आज आपने शुरू किया कल आपका वेट लूज हो गया। आपको कितना वेट लॉस करना है ये आपको देखना पड़ेगा। जैसे अगर 10 किलो वेट लॉस करना है तो कम से कम तीन से चार महीने लगेंगे। तीन से चार महीने लगने के बाद आपका वेट लॉस होगा और वो वेट गेन बहुत जल्दी हो जाएगा अगर आप उसको मेंटेन नहीं करेंगे तो। यहाँ हमें अपने मन को समझाना पड़ेगा, उसको सही रीजनिंग देनी पड़ेगी कि वेट लॉस तो हो गया, अब इसको मेंटेन भी करना है। तो दोनों चीज़ों का आपको ध्यान रखना पड़ेगा। <clears throat> अगर आपको 20 किलो वज़न कम करना है तो लगभग छः से आठ महीने लगेंगे। अगर आपको और ज़्यादा वज़न कम करना है तो और ज़्यादा समय लगेगा। और बॉडी को हैबिचुअल बनाने के लिए उस नए वज़न पे आपको उसको उतने ही लंबे समय तक मेंटेन भी करना पड़ेगा। तो इन पांच कारणों पे काम कीजिए, आपका वेट लॉस होगा, ज़रूर होगा। वेट लॉस के बहुत सारे सप्लीमेंट्स हैं, बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं, ये काम करते हैं जब आप काम करते हैं, ये आपकी मदद के लिए हैं। इनमें <clears throat> कोई जादू नहीं है कि ये आपकी मेहनत के बिना काम करेंगे। तो इस बात का भी ध्यान रखें। Thank you, have a great day. आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसको लाइक कर दीजिएगा, अपने फ्रेंड्स, फैमिली और रिलेटिव्स के साथ शेयर कर दीजिएगा। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, ताकि आने वाले जो वीडियोज़ हैं उनका नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल जाए। Have a great day. Thank you.